ये है OnePlus 8। तो दोस्तों ये है OnePlus 8 smartphone जो India में लॉन्च हो चुका है। इसका प्राइसिंग है forty one thousand nine hundred ninety nine rupees। वैसे जो OnePlus smartphone है, पहले तो इसे flagship killer कहा जाता था, लेकिन आज की तारीख में ये flagship killer तो नहीं रहा है। लेकिन ये जो हैंडसेट है OnePlus 8, इसका जो प्राइसिंग है, क्या ये सही प्राइसिंग है? क्या आपको ये जो स्मार्टफोन खरीदना चाहिए? यही चीज़ मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ, इसलिए देखते रहिए। सबसे पहले तो मैं OnePlus 8 की unboxing करके बताता हूँ। तो दोस्तों ये है OnePlus 8 का बॉक्स पैकिंग। चलिए इसे मैं खोल देता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स के अंदर आपको ये हैंडसेट मिलने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर सार वैल्यू के बारे में इस कार्ड के ऊपर जानकारी दी हुई है और साथ में ये रेड केबल क्लब कार्ड भी दिया हुआ है। कुछ स्टिकर्स है, क्विक स्टार्ट गाइड है, सेफ्टी इंफॉर्मेशन, इनविटेशन लेटर भी यहाँ पर दिया हुआ है और ये है सिम ट्रे इजेक्ट पिन, एक सिलिकॉन केस भी दिया हुआ है और यहाँ पर नेवर सेटल लिखा हुआ है। ये जो सिलिकॉन केस है इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और हैंडसेट में जो पोर्ट्स है उन्हें कवर करने के लिए भी इस सिलिकॉन केस में ऑप्शन दिया हुआ है। साथ में ये केबल दिया हुआ है, USB to USB type C data cable. और जो आखिरी चीज़ रह गई है बॉक्स के अंदर वो है ये warp charge three zero fast charger. OnePlus 8 smartphone जो है ये 5G सपोर्ट करता है, लेकिन फिलहाल 5G India में अवेलेबल नहीं है और 5G को आने के लिए काफ़ी समय लगने वाला है, तो इसके ऊपर मैं ज़्यादा बात नहीं करने वाला हूँ। Snapdragon 865 octa core powered है और ये जो चिपसेट है ये जाना माना चिपसेट है, दूसरे प्रीमियम स्मार्टफोन्स पर भी इसका उपयोग किया गया है, तो ये भी आपको पता है कि ये जो चिपसेट है बहुत ही पॉपुलर है और बहुत ही पावरफुल है। वैसे मैंने इस पर antutu स्कोर रन किया था और मुझे मिला था तकरीबन five lakh seventy eight thousand का स्कोर, जो कि औसम किस्म का है। और इस पर आप PUBG गेम बहुत ही स्मूथली खेल पाएंगे, कोई इशू नहीं है। देखिए इंडियन यूजर्स के लिए प्राइसिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये जो स्मार्टफोन है इसका प्राइसिंग है forty one thousand nine hundred ninety nine rupees. शायद आप लोगों को लगता होगा कि इसका जो प्राइसिंग है ज़्यादा है, लेकिन एक बार आप ये हैंडसेट को हाथ में पकड़ेंगे और इसका उपयोग करना शुरू करेंगे तो आपको ये महसूस हो जाएगा कि ये जो स्मार्टफोन है वाकई में बहुत ही प्रीमियम किस्म का है। आपको वो प्रीमियम फील मिलता है और ख़ास करके इस पर जो haptic vibration का उपयोग किया गया है वो आप डेफिनेटली एक बार एक्सपीरियंस कीजिए, आपको पता चल जाएगा कि ये जो स्मार्टफोन है वाकई में जो भी इसका प्राइसिंग है वर्थ है। ये जो स्मार्टफोन है इसे आप OnePlus के स्टोर पर एक्सपीरियंस कर सकते हैं। इस हैंडसेट में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया हुआ है जो कि बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करता है और ये जो प्रोसेस है इसमें एक बहुत ही कूल किस्म का डिफ़ॉल्ट एनिमेशन दिया हुआ है जो कि काफ़ी बढ़िया है, इसे आप चेंज भी कर सकते हैं। Power button right hand side पर दिया हुआ है और उसके ऊपर ही स्लाइडर बटन दिया हुआ है जिसका उपयोग करके आप नोटिफिकेशंस को एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं।
ऊपर सेकेंडरी माइक्रोफोन दिया हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड पर वॉल्यूम रॉकर है, नीचे स्पीकर आउट वेंट है, सिम स्लॉट है, प्राइमरी माइक्रोफोन है और यूएसबी टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है। इस हैंडसेट पर ऑडियो जैक नहीं दिया हुआ है और ये जो सिम स्लॉट है इसमें आप डुअल नैनो सिम का उपयोग कर सकते हैं। इस हैंडसेट में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है। इस हैंडसेट में डुअल स्टीरियो स्पीकर्स दिया हुआ है, डोल्बी एटमॉस सपोर्ट करता है और जो स्क्रीन है ये 6.55 इंचेस का है, 90 हर्ट्ज Fluid Amoled display है, 3D Corning Gorilla Glass protection के साथ में आता है, फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन है और ये जो डिस्प्ले है खास किस्म का है क्योंकि ये curved डिस्प्ले है। इनफैक्ट आगे भी curved है और पीछे जो ग्लास है वो भी curved है। ओवरऑल बहुत ही बढ़िया आपको एक्सपीरियंस मिलता है इस हैंडसेट पर। ये मिनिमम सिक्स जी बी रैम के साथ में आता है और मैक्सिमम ट्वेल्व जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी और two fifty six G B storage options available हैं। जो रैम है ये L P double D R four X है और जो स्टोरेज है ये U F S three point zero two lane Oxygen O S run कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स, जो एंड्रॉयड टेन बेस्ड है। रियर साइड पर ट्रिपल कैमरास दिया हुआ है जिसमें 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सोनी I am x five eight six वाला सेंसर है, 16 मेगापिक्सल का वाइड एंगल लेंस है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है। अब कुछ लोग मुझसे पूछ रहे थे कि ये जो स्मार्टफोन है इस पर टेलीफोटो लेंस नहीं दिया हुआ है, उससे कुछ फ़र्क पड़ने वाला है या नहीं। मैं आपको कुछ samples दिखाने वाला हूँ, उसे देखते ही आप समझ जाएंगे कि जो कैमरा क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया है और टेलीफोटो लेंस से ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और ख़ास करके पोर्ट्रेट मोड में ये जो स्मार्टफोन है मल्टीपल लेंसेज का उपयोग करता है। आपको दो ऑप्शंस मिल जाते हैं, एक है पोर्ट्रेट मोड और दूसरा है ग्रुप पोर्ट्रेट। वैसे इस स्मार्टफोन में जूम ऑप्शन तो अवेलेबल नहीं है, लेकिन टू एक्स सेंसर जूम का उपयोग किया गया है। जो फ्रंट कैमरा है वो 16 मेगापिक्सल का है। कैमरा की क्वालिटी काफ़ी इंप्रेसिव किस्म की है। ये कुछ सैंपल शॉट्स है जो मैंने इसी हैंडसेट से शूट किया हुआ है। और प्रोफेशनल मोड में अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको रॉ और जेपेग का ऑप्शन मिलता है। ये हैंडसेट 4K videos at 60 FPS में शूट कर सकता है और दो यूनिक मोड्स इस पर दिया हुआ है, 4K सिने 30 FPS पर और 4K सिने 60 FPS पर। इनफैक्ट मैंने कुछ वीडियो शूट किया हुआ है इस मोड के साथ में। ये बेसिकली twenty one is to nine aspect ratio में वीडियोस शूट कर सकता है, आपको एकदम सिनेमैटिक इफेक्ट्स मिलता है। ये देखिए, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये मैंने इसी मोड में शूट किया हुआ है, काफ़ी कमाल का आ जाता है। सुपर स्टेबल ऑप्शन भी दिया हुआ है जिससे आप बहुत ही स्मूथ वीडियोस शूट कर पाएंगे। तो ये इसमें बिल्ट इन दिया हुआ है और ये काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है। इनफैक्ट जब मैं review करूंगा तो मैं आपको इसके बारे में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। हैंडसेट का वजन है 180 ग्राम्स और इसमें 4300 एम ए एच की बैटरी है, 4300 एम ए एच की बैटरी। अब ये जो बैटरी है ये आपको आसानी से एक से डेढ़ दिन का बैटरी लाइफ दे सकती है, लेकिन अच्छी बात यह है कि बॉक्स में 30 वॉट का warp चार्ज दिया हुआ है 30T, और ये जो warp चार्ज है इसका उपयोग करके आप जो स्मार्टफोन है 22 मिनट्स में तकरीबन 50% तक चार्ज कर पाएंगे। तो दोस्तों, इस हैंडसेट का पूरा review मैं जल्दी लेके आऊँगा, लेकिन फिलहाल आप मुझे बताइए कि ये जो स्मार्टफोन है OnePlus 8 ये आपको कैसा लगा और ख़ास करके जो प्राइसिंग है ये आपको कैसा लगा, forty one thousand nine hundred ninety nine rupees. इस video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।